तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में हमसे क्या पूछा गया है। For the symbols H D and T tabulate three sub atomic particles found in each of them. तो यहाँ पे हमें सिंबल्स दे रखे हैं H D एंड टी, और हमें यहाँ पे क्या बताना है, इसके तीन सब एटॉमिक पार्टिकल्स को हमें यहाँ पे क्या बनानी है, इसकी टेबल बनानी है, और हम यहाँ पे कैसे बनाएंगे उसको हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे पता होना चाहिए कि H D एंड टी यहाँ पे है क्या। तो H D एंड टी यहाँ पे क्या है, हमारे तीन आइसोटोप्स हैं, किसके, हाइड्रोजन के हैं। किसके हैं, हाइड्रोजन के। तो वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ H D एंड टी, ये हमारे क्या है, तीन आइसोटोप्स हैं, किसके हैं, हाइड्रोजन के। तो यहाँ पे मैं सिंपल लिख देता हूँ हाइड्रोजन के ही हमारे क्या है, आइसोटोप्स हैं। और आपको यहाँ पे पता होना चाहिए कि आइसोटोप्स होते क्या हैं। आइसोटोप्स यहाँ पे क्या होते हैं, सेम एलिमेंट होता है, सेम इसका यहाँ पे क्या होता है, एटॉमिक नंबर होता है, बट इसका जो मास होता है वो यहाँ पे क्या होता है, डिफरेंट होता है। जैसे कि हाइड्रोजन का जो एटॉमिक नंबर होगा वो यहाँ पे क्या होगा, वन होगा, पर यहाँ पे H D एंड टी मतलब हाइड्रोजन, ड्यूट्रियम और ट्रिटियम, इन तीनों का जो हमारा यहाँ पे एटॉमिक नंबर है वो यहाँ पे क्या है, वन है, बट जो मास नंबर है वो यहाँ पे क्या है, डिफरेंट है। हाइड्रोजन का वन है, ड्यूट्रियम का टू है, और जो ट्रिटियम है इसका यहाँ पे कितना है, तीन है। तो इसके लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक टेबल बना लेते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे लिखना है इसका आइसोटोप। तो आइसोटोप सबसे पहले हमारा यहाँ पे कौन सा है, हाइड्रोजन है। कौन सा है हमारा यहाँ पे, हाइड्रोजन, जिसका एटॉमिक नंबर तो वन होता है और मास नंबर भी यहाँ पे वन है। और सेकंड जो हमारा यहाँ पे क्या है, ये हमारा है ड्यूट्रियम, ये भी लिख लेते हैं, ये हमारा यहाँ पे क्या है, ड्यूट्रियम है, और इसका एटॉमिक नंबर वन है बट मास नंबर टू है। और लास्ट वन हमारा यहाँ पे क्या है, ट्रिटियम है, और ट्रिटियम का जो हमारा मास नंबर है वो हमारे यहाँ पे तीन है, एटॉमिक नंबर सभी के वन है। अब यहाँ पे सेकंड जो लिखना है, इनके सिंबल लिखने हैं, यहाँ पे लिख देते हैं इसके सिंबल। सिंबल हमारे यहाँ पे क्या है, हाइड्रोजन का एच है, ड्यूट्रियम का यहाँ पे डी है, और ट्रिटियम का यहाँ पे क्या है, और ट्रिटियम का यहाँ पे क्या है, टी है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं इनके मास नंबर की। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ मास नंबर। तो मास नंबर जो हमारे यहाँ पे क्या है, हाइड्रोजन का वन है, ड्यूटेरियम का टू है, और ट्रिटियम का यहाँ पे क्या है, तीन है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की। किसकी यहाँ पे, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, तो हाइड्रोजन में यहाँ पे वन है, सभी में यहाँ पे क्या होंगे, वन होंगे, क्योंकि जो इसका एटॉमिक नंबर था वो यहाँ पे वन था। और एटॉमिक नंबर हम किस तरीके से डिफाइन करते थे, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के बराबर होंगे या नंबर ऑफ प्रोटॉन्स के। तो इसमें यहाँ पे क्या होगा, जो इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स होंगे सभी में यहाँ पे वन वन होंगे। तो यहाँ पे मैं वो भी लिख देता हूँ, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स। तो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स यहाँ पे कितने होंगे, वो भी यहाँ पे वन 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 ही होंगे। अब यहाँ पे लास्ट में बात कर लेते हैं नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स की, जिस पे यहाँ पे हमारा मास नंबर डिफाइन होता है। तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स क्या होता है, हमारा सम ऑफ प्रोटॉन्स एंड हमारा न्यूट्रॉन होता है। तो मास नंबर यहाँ पे क्या है, पहले वाले का वन है, तो इसका मतलब जो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स होगा वो यहाँ पे जीरो होगा। सेकंड में जो हमारा यहाँ पे मास नंबर क्या है, टू है, इसका मतलब यहाँ पे एक नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स होगा, क्योंकि यहाँ पे जो मास नंबर होता था वो हमारे यहाँ पे क्या होता था, sum of protons plus neutrons. तो अगर यहाँ पे वन और वन प्लस होंगे जब भी इसका यहाँ पे मास नंबर टू होगा। और ट्रीटियम यहाँ पे क्या है, तीन है, इसका मतलब यहाँ पे जो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स है वो यहाँ पे कितने प्रेजेंट है, टू। तो इस तरीके से हम यहाँ पे टेबल बना सकते हैं इसका, और इसको आप यहाँ पे स्केल अप कर सकते हैं। स्केल से आप इसको यहाँ पे आउटर लाइन कर सकते हैं और बीच में भी इसमें गैप डाल सकते हैं। तो मैं ऐसे ऐसे कर देता हूँ, इसको यहाँ पे ऐसे आप कर सकते हैं। होप आपको ये वाली चीज़ समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी आपको यहाँ पे कोई प्रॉब्लम रह जाती है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं।